नमस्कार दोस्तो यू टीवी निउस 24 की एको नई वीडियो में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है गैस बहुती बड़ी ख़बर सामने निकल के आ रही है आईपेल को लिकर आप सभी को पता है कि आईपेल का जो पहला मैस था वो 29 मार्ज को खेला जाना था मोमें इंडियस वर्सेश चेनिस सुपर किंक के बीच में उसका स्टेडूल भी जारी हो गया था मगर दोस्तो कोवर्ड 19 की बज़े से उस स्टेडूल को रद करना पड़ा बीशी से आई को क्योंकि सरकार का दवाब था मगर आप दोस्तों फाइल हो चुका है और आपको बताएंगे कि जो 19 सितंबर को पहला आईपेल का मैस खेला जाना है मगर अभी स्टेडूल जारी नहीं हो रहा था काफी दिन से तो उसको लेकर बहुती बड़ी ख़बर सामने निकल के आईए अगर आप इस स्टेडूल की बारी में जाना चाहते हो कि आईपेल 2020 का स्टेडूल कब जारी हो रहा है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और देखते रहे हैं इंडियन प्रीमेर लीग के तेरेवे सेजन की सुरुआत 19 सितंबर से हुनी है लेकिन BCCI अब तक आईपेल का स्टेडूल जारी नहीं कर पाई है दरसल बात ये है कि UAE में आईपेल के तिन इस्तलों में से एक अबू धावी ने अपने सक्थ कोविड-19 के प्रिटोकॉल्स की वज़े से BCCI की मुश्किलें बढ़ा दी है BCCI UAE की सरकारों से कोविड-19 के नियमों में नर्मी बरतने को लेकर बात कर रही है BCCI के स्टेडूल जारी नहीं करने की वज़े से आठ़ा फ्रेंचाइजी काफी परेसान है और अपना प्लान तयार नहीं कर पा रही है हमारी सूतरों की माने तो BCCI ने अभी तक IPL कारकरम के बारे में हमें कुछ नहीं बताया है लेकिन हम फ्रेंचाइजियों के लिए IPL मानो आज सही शुरू हो गया है क्योंकि अगर इस बार IPL नहीं होना होता तो BCCI हमें काफी पहले बता चुका होता फ्रेंचाइजियों ने टीम पर काफी पैसा खर्च किया है पॉजिटिव मामले लगातार आ रहे हैं फ्रेंचाइजी के एक अधिकारी ने हमारी टीम से बात करते हुए कहा कि अगर IPL 13 को रद किया जाना है तो अभी यह फैसला ले लेना चाहिए उन्होंने कहा अगर BCCI को IPL रद करना है तो वो आज ही करें 15 दिन बाद ऐसा नहीं करने देंगे क्योंकि फ्रेंचाइजियां इस समय UAE में हैं और उन्होंने अपनी टीम पर काफी पैसा खर्च किया है साथ ही जब हमने अपने खिलाडियों को IPL के लिए बुलाया है तो हमें उन्हें पैसा देना होगा टूनामेट रद हो जाने पर हम खिलाडियों से यह नहीं कह सकते कि आपने मैच नहीं खेले हैं तो आपको पैसे भी नहीं देंगे CEO Heming Amin इस समय UAE में है और अमिरात की तीनों सरकारों से बात कर रहे हैं ताकि COVID-19 के नियमों में कुछ नर्मी बरती जा सके दोस्तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करिए और आप अपनी फैवरेट टीम का नाम और अपनी फैवरेट खिलारी का नाम नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताईए दोस्तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें चेनल को सस्क्राइब करें घंटी को दोबाएं क्रिकिट की वीडियो सबसे पहले देखने के लिए